Hello everyone, welcome to the selection classes. तो ये हमारा टॉप हंड्रेड सीरीज़ का current affairs रहेगा, जिसमें बात करेंगे हमारा कवर मंथ कर रहे हैं अपना जुलाई मंथ, ठीक है। इससे पहले हमने आपका अगस्त, सितंबर और अक्टूबर मंथ के टॉप हंड्रेड सीरीज़ हमने कवर कर ली, वो जाके आप हमारी प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। तो जैसे कि आपको पता ही है, ये सीरीज़ हमारी टॉप हंड्रेड सीरीज़ किस बारे में है, ये आपकी बेसिकली आपका जो भी उस मंथ में इंपॉर्टेंट current affair है उनका एक कंपाइलेशन है। उसके साथ साथ हम वो क्वेश्चन तो कवर करेंगे ही करेंगे, उसके साथ साथ उसके जो बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन है उससे जहाँ पे एक्सपेक्टेड क्वेश्चन हो सकते हैं, क्वेश्चन तो हमने बता दिया, उसके अलावा क्या क्वेश्चन एक्सपेक्टेड हो सकते हैं वो भी हम साथ में कवर करेंगे। तो ये जो सीरीज़ है आपकी एसएससी, जैसे आपका जो मेंस, अब जो एक महीने का टाइम है ना, उसमें आपके सारे एग्जाम आने वाले हैं, एक महीने से दो महीने के बीच में आपका एसएससी का मेंस आने वाला है, उसमें आपका जो जीएस जी के वाला टॉपिक होता है वो इसमें इंपॉर्टेंट है। Then आपके पीसीएस आने वाले, स्टेट पीसीएस में आपका यूपी पीसीएस आने वाला है और आपका बीपीएससी आने वाला है, तो उसके लिए भी हेल्पफुल रहेगी वीडियो। चलिए स्टार्ट करते हैं। और आपको उसके साथ आपका वन डे एग्जाम में जो भी इंफॉर्मेशन होती है उन सब में भी ये इंपॉर्टेंट हो जाती है वीडियो। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो ये आपका फर्स्ट क्वेश्चन रहेगा। तो इस सीरीज़ में हम आपका हंड्रेड है, उसमें आपका इस वीडियो में हम थर्टी क्वेश्चन कवर कर लेंगे, उसके बाद थर्टी फाइव करेंगे, लास्ट वाले तीन पार्ट में हम डिवाइड कर लेंगे ताकि आप, ताकि आपको रिवीजन में भी आसानी रहे। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, तो फर्स्ट क्वेश्चन बात कर रहा है आपका इंटरनेशनल एस्टेरॉयड डे कब सेलिब्रेट करा जाता है, तो वो आपको बताना था। आप डेट देख के समझ गए होंगे, इसका आंसर रहेगा आपका थर्टी जून। उसके साथ साथ आपको क्या इन्फॉर्मेशन एक्स्ट्रा पता होनी चाहिए वो इंपॉर्टेंट है। तो पहले तो आपको पता होनी चाहिए कौन कौन से आपके जो स्पेस के, अ, देखे जाते हैं, जो आपके पार्ट हैं वो देखे जाते हैं, वो कौन कौन से आपका जो कॉमेट है, एस्ट्रॉयड है, मीटियोरॉइड है, मीटियोर और मीटियोराइट है। तो इनमें आपको डिफरेंस पता होना चाहिए। ये बेसिकली सबको नहीं पता होता, बहुत माइन्यूट सा डिफरेंस होता है चीज़ों में, वो आपको मैं बता दूंगा आज। तो बेसिकली आपको कॉमेट तो पता होगा, कॉमेट क्या होता है आपका देख रहे हो, it is a mass of ice, rock and dust. तो इसमें एक टेल भी प्रेजेंट होती है आपकी, उसके साथ अदर मटेरियल्स होते हैं, ये आपके स्पेस में घूमते हुए दिखाई देता है, ठीक है। इसको टूटता हुआ तारा भी बोला जाता है, वो बेसिकली आपका कॉमेट होता है। एस्ट्रॉयड होता है आपके जो पत्थर होते हैं, उल्का पिंड बोला जाता है इनको, ये आपके मेटेलिक या नॉन मेटेलिक रॉक से बने होते हैं, ये आपके सन के ऑर्बिट करते हैं अराउंड द, ठीक है। ये आपका एस्ट्रॉयड होता है। डिफरेंस में जो आपका यहाँ पे कंफ्यूजन क्रिएट होता है ना, वो है ये तीनों, आपका मीटेरॉइड, मीटियोर और आपका मीटेरॉइड। इनमें आपको डिफ्रेंसिएशन में आपका कंफ्यूजन होता है, तो मैं बता देता हूँ आपको। तो जो मीटेरॉइड होता है ना, देखो अब मैं कुछ स्मॉल एग्जांपल के थ्रू समझाता हूँ। जैसे ये आपकी अर्थ है, ये उसका एटमॉस्फेयर बोल सकते हो, एनवायरनमेंट बोल सकते हो, इसके बाद आपका ये स्पेस है, ठीक है। जो मीटेरॉइड होता है ना, मीटेरॉइड, तो वो होता है बेसिकली आपके फ्रेगमेंट्स होते हैं किसके, ये एस्ट्रॉयड के ही फ्रेगमेंट्स होते हैं। जब वो एस्ट्रॉयड टूट के जब अर्थ की तरफ आने लगते हैं तो उनको बोला जाता है मीटेरॉइड, ठीक है। जब वो मीटियोर अर्थ के एटमॉस्फेयर में घुस जाता है तो वो हो जाता है आपका मीटियोर। और जब वो जो मीटियोर होता है वो उसके अगर कोई सरफेस बाई चांस होता है कि उस स्पेस के जो अपना एटमॉस्फेयर है उसमें वो जला नहीं, पूरा गायब नहीं हुआ, अगर वो अर्थ के सरफेस तक पहुंच जाता है तो उसको बोला जाता है आपका मीटियोराइट। तो आप समझ गए होंगे, इसमें डी है, ये आपका आर है, ये आप समझ सकते, आपको याद करने में आसानी रहेगी। तो बता दिया मैंने आपको बेसिक डिफरेंस। उसके साथ साथ आपको पता होना चाहिए कि एस्ट्रॉयड बेल्ट क्या होती है, क्यूपर बेल्ट क्या होती है, वो आपकी कहाँ पे लोकेट करती है, वो आपको मैं बता देता हूँ।
तो ये अपना सोलर सिस्टम रहेगा, आपको पता होगा प्लूटो इसका पार्ट नहीं है। तो कितने प्लैनेट बसते हैं, देन आपका मरकरी है, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune, ये आपके प्लैनेट्स होते हैं, ठीक है। चार चार आपके आठ प्लैनेट्स हो जाते हैं। अब आपको बता पता होना चाहिए एस्ट्रॉयड बेल्ट होती क्या है, यहाँ से क्वेश्चन आने के चांस हो जाते हैं। तो एस्ट्रॉयड बेल्ट आपकी कहाँ लोकेट करती है, मार्स और जुपिटर के बीच में, ठीक है। आप देख सकते हैं ये अपनी एस्ट्रॉयड बेल्ट। और क्यूपर बेल्ट कहाँ लोकेट करती है, वो आपकी बियॉन्ड द प्लूटो। तो ये है आपकी क्यूपर बेल्ट, ये आपकी बियॉन्ड द प्लूटो लाई करती है। अब ये रहा देखो, ये है कॉमेट जो सन के अराउंड घूमते हैं वो आपके कॉमेट्स होते हैं। उसके बाद एस्ट्रॉयड होते हैं, ये एस्ट्रॉयड बेल्ट है, यहाँ से जो एस्ट्रॉयड होते हैं वो एस्ट्रॉयड होते हैं। उसके बाद आपके जो मिटियोर मिटियोराइड होते हैं, उसके बाद मिटियोर होते हैं, मिटियोराइट होता है। ये मैंने आपको डिफरेंस बताने बता दिया, इसके यहाँ से क्वेश्चन आने के एक्सपेक्टेड चांस होते हैं, ठीक है। ये हमारा सेकंड क्वेश्चन है, इसमें बात करी गई थी आपके स्कीम से रिलेटेड क्वेश्चन था, तो फेवरेट टॉपिक है। इसमें बात करी गई थी आपका पीएम की स्कीम थी कौन सी, मुख्यमंत्री किसान सम्मान निधि योजना। इसको आपका ये बोला जाता है पीएम किसान भी बोला जाता है इसको, ठीक है। तो ये क्वेश्चन पूछा गया था कि जून 2024 में आपकी लॉन्च हुई थी, तो ये कौन से स्टेट में करी गई थी, तो इसका आंसर रहेगा यहाँ तो आपका राजस्थान। उसके साथ साथ आपको मैं बता देता हूँ बेसिकली आपका पीएम किसान है जो स्कीम, वो किस बारे में बात करता है, तो वो मैं आपको बता देता हूँ। तो ये जो स्कीम है ना आपकी, आपने सुना होगा न्यूज़ में थी, इसमें बात करी गई थी कि आपके जो फार्मर्स थे उनको छः हज़ार रुपये देने की बात थी हर साल, ठीक है, फॉर ईच ईयर। ये आपको क्वार्टर, आपके कुछ है ना क्वार्टरली टाइम पे दिए जाते थे, दो हज़ार, दो हज़ार, दो हज़ार क्वार्टर तीन बार दिए जाते थे साल में, तो ऐसे करके आपके छः हज़ार हो जाते थे। इसके बेनिफिशियरी बात करी गई थी कि ये कवर करेगी आपके लगभग लगभग बारह करोड़ किसानों को, अब तक ये दस करोड़ को कवर कर चुकी है। इसमें आपका हंड्रेड परसेंट आधार ऑथेंटिकेटेड बेनिफिशरीज थे, उसमें आपका डीबीटी था, डायरेक्ट बैंक ट्रांसफ़र था, और ये आपका गवर्नमेंट फंडेड थी, तो इसको बोला जाएगा आपका सेंट्रल सेक्टर स्कीम, ठीक है। सेंट्रल स्पॉन्सर्ड आपको पता होगा, जिसमें आपका सेंट्रल प्लस स्टेट दोनों रहते हैं। ये आपकी पूरी सेंट्रल सेक्टर स्कीम थी, पूरी हंड्रेड परसेंट गवर्नमेंट फंडेड थी, आपकी सेंट्रल गवर्नमेंट फंडेड थी, ठीक है। इसमें आपका एस एम एस अलर्ट आ जाते थे, ये वो सब बात करिए। आपको बेसिक आइडिया मैंने दिया दिया आपका। देखो ये दो हज़ार रुपये दिए जाएंगे कुछ क्वार्टरली, आपके छः हज़ार पूरे दिए जाएंगे, ठीक है। राजस्थान में लॉन्च करी थी, वहाँ के सीएम थे श्री भजन लाल शर्मा जी, उन्होंने इसका इनॉग्रेशन करा था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा बात करता है, इसमें बोला गया कि अभी जून में जो आपका मंथ है, इस जुलाई मंथ, इसमें आपका three D holographic bank note release करे थे, कौन सी कंट्री ने करे थे, वो आपको आंसर बताना था। उसका आंसर होता है आपका जापान, ठीक है। ये आप देख सकते हो, इसकी फोटो है, जैसे ये देखो आप अंधेरे में देखते हो ऐसे नियॉन लाइट के इसके जो भी रेज होती है उनके बीच में देखते हो तो ऐसा कुछ दिखता है, ये आपका होलोग्राम है, ठीक है। देन हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है, इसमें बोला गया कि कौन सी स्टेट गवर्नमेंट ने अभी एनटीआर भरोसा पेंशन स्कीम लॉन्च करी थी, वो आपको बताना था कौन सा स्टेट है, तो इसका आंसर रहेगा आपका आंध्र प्रदेश। इसके बारे में थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ ताकि याद करने में आसानी रहेगी। तो ये अपने आंध्र प्रदेश के सीएम है आपके श्री नारायण चंद्रबाबू नायडू, ये आपको पता होगा। तो स्कीम के अंदर क्या थे सेक्टर में आपके सेक्टर्स क्या थे वो थे, देखो ओल्ड कोई पर्सन होता है ओल्ड एज पेंशन स्कीम, उनको उनमें आपको चार हज़ार रुपये दिए जाएंगे हर महीने। कोई विडो है तो उनको चार हज़ार रुपये दिए जाएंगे उनको भी हर महीने। है ना का टॉडी टैपर वाले पेंशन उसमें चार हज़ार है, वीवर है उनको भी चार हज़ार दिए जाएंगे। सिंगल वुमेन पेंशन उसमें चार हज़ार है हर महीने। देन फिशरमैन पेंशन उसमें भी चार हज़ार दिए जाएंगे। तो चार हज़ार रुपये हर मंथ इन सेक्टर्स को पर्सन है जो उनको दिए जाने चाहिए थे, ठीक है।
देन हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें बात करी गई थी कि इंडियन एयरफोर्स के जो वाइस मार्शल है वी आर चौधरी जी, उन्होंने अभी रिसेंटली आपका newly weapon system school launch करा गया था, उसका इनाग्रेशन करा था, तो कहाँ करा था वो आपको बताना था। तो इसकी लोकेशन होती है आपकी हैदराबाद। ये हैं आपके V R Chaudhari ji, air marshal आपकी आई एफ के फ़िलहाल, तो ये है। देन हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन बात कर रहा था कि यंग लियो, ये हैं ये पर्सन, तो यंग लियो को अभी है ना पद्म भूषण का अवार्ड दिया गया था, किसके लिए दिया गया था वो भी हम आगे बताएंगे आपको। तो उस वो किस कंपनी के चेयरमैन है वो आपको बताना था। तो पद्म भूषण दिया था इंडिया की तरफ से उनको दिया गया था, तो वो थे आपके फॉक्सकॉन के चेयरमैन है। तो ये रहा आपका Taiwan Foxconn chairman Yang Xiulisim Padma Bhushan plans to visit India this year. तो ये था आपका थोड़ा सा आपको जो अवार्ड दिए जाते हैं बेसिकली थोड़ा सा आइडिया होना चाहिए। तो आपका फर्स्ट होता है आपका पता ही होगा आपको, बाकी आपके ये है पद्मवीर है, यहाँ पे महावीर चक्र है, वीर चक्र है, अशोका चक्र है, कीर्ति चक्र है और शौर्य है। ये आपके होते हैं गैलेंट्री अवार्ड्स। देन उसके बाद हो जाते हैं आपके लिटरेचर अवार्ड्स हो जाते हैं, उसमें आपका जनपथ है, सरस्वती है, सरस्वती सम्मान है, बिहारी पुरस्कार आपका मूर्ति देवी है, उसके बाद व्यास सम्मान है और आपके सचेता अकादमी अवार्ड है। यहाँ पे आपके ये है पद्मश्री, पद्म भूषण, द्रोणाचार्य, अर्जुन अवार्ड, ये स्पोर्ट्स कैटेगरी में दिए जाते हैं। देन हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन बात कर रहा था कि किसे अभी नया प्रेसिडेंट इलेक्ट करा गया है, किसका, यूरोपियन काउंसिल का, तो वो आपको बताना था। इसका आंसर आपका होता है एंटोनियो कोस्टा जी। ठीक है, आप देख सकते हो। तो आपको पता होगा कि यूरोपियन यूरोपियन यूनियन के बारे में थोड़ा बता देता हूँ, कहाँ पे कौन कौन सी कंट्रीज में भी इसका पार्ट है। तो ये आपके करंट मेंबर्स है, जो जुबली ब्लू आ रहे एरिया में वो आपके करंट मेंबर्स है। ऑफिशियल कैंडिडेट्स होते हैं आपके ये वाले, जो ये वाले थोड़े लाइट ब्लू कलर में। देन आपका पोटेंशियल कैंडिडेट है जिनको आगे मेंबरशिप दी जा सकती है, और ये रिसेंटली डिपार्टेड है जिन्होंने इससे हिस्सा निकल गए हैं जो, तो क्यों पता ही होगा ब्रेक्सिट था जिसमें आपका यूके निकल गया था, तो Britain exit from the European Union, that was आपका यूके, दैट वाज ये रेड एरिया में। देन हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन बात कर रहा था, इसमें पूछा गया था कि अभी रिसेंटली आपका सस्टेनेबल गवर्नेंस चैंपियन अवार्ड दिया गया है, कौन सी कंपनी को दिया था, किस अवार्ड अवार्ड के क्या सीरीज थी, वो थी आपकी Outlook Planet Sustainability Summit and Award 2024। तो इस कैटेगरी में दिया गया था, ये था award sustainable governance champion award. तो वो आपको बताना था कौन सी आपकी कंपनी थी, वो थी अपनी इंडिया की Garden Reach Ship Builders and Engineers. ये थी वो कंपनी, गवर्नमेंट बेस्ड कंपनी जो कि आपका है ना कहीं ना कहीं आपका वॉरशिप बनाने का काम करती है इंडिया में। तो ये काफ़ी बड़ी ऑर्गेनाइज आपका बड़ी कंपनी है फॉर द नेवी के लिए, शिप्स और वॉरशिप क्रिएट करती है। ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। देन हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन बात कर रहा था उसका एस से रिलेटेड है, इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन हो जाती है आपकी इंटरनेशनल इंडिया भी, क्योंकि इसका एक मेंबर है। तो इसमें बताया पूछा था कि टेंथ मेंबर किसने अभी रिसेंटली ज्वाइन करा था एस में, तो वो था आपका आंसर बेलारूस। ठीक है, तो बेसिक आपको आइडिया होना चाहिए एस है क्या, एस आपका शांघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन है, कैसे इसका स्टैब्लिशमेंट हुआ था, थोड़ा सा मैं आपको आइडिया दे देता हूँ कौन इनके मेंबर है। उसके लिए आपका निमोनिक्स तैयार करा, निमोनिक्स तैयार करा गया तो वो मैं आपको बता देता हूँ। उसके साथ साथ आपको बता देते हैं कि कौन सा आपका नोमोनिक्स आपको मैं बताऊंगा। उसके साथ आपका एस ने पहले आपका 1996 में आपका सांघाई फाइव नाम था, इसके बाद उसका इसको 2001 में आपका एस नाम दे दिया गया था क्योंकि उसमें मेंबर हुए थे आपको उज्बेकिस्तान और आपका देन 2017 में इंडिया और पाकिस्तान ने भी इसको एज ए मेंबर कंट्री ज्वाइन करा था। उसके बाद साथ आपका फिर ईरान ने ऐड हुआ था और उसके बाद अब बेलारूस ने ज्वाइन करा है रिसेंटली, ठीक है। लेटेस्ट आपका बेलारूस है। तो इसकी मेंबर कंट्रीज़ आपको मैं याद कराने का तरीका बता देता हूँ। उसके लिए निमोनिक्स आपका ट्रक, आईपी और अब बी हो गया, ठीक है, आई आई पी बोल सकते हो, आई बी हो गया अब यहाँ पे। तो आपका टी से तजाकिस्तान, आर से रशिया है, आई यू से उज्बेकिस्तान है, सी से चाइना है, देन आपका के से किर्गिस्तान, कजाकिस्तान है, आई से इंडिया है, पाकिस्तान है, ईरान और बेलारूस है। ये आप याद कर सकते हैं, एक निमोनिक्स है, ठीक है। देन हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें पूछा गया था कि अभी इसरो ने आपका एस एस एल वी लॉन्च करा था, क्या लॉन्च करा था उसके थ्रू आपका वो बताना था। आपका एक बाहर की वो मैं आपको कवर करूँगा, आपके दूसरी कंट्री की एक आपके स्पेस शटल लॉन्च करा था, उसका नाम क्या था, तो उसका नाम था आपको बताना था ऑप्टिमस, उसका नाम था। क्या था वो मिशन था वो मैं आपको बता देता हूँ। तो इस मिशन में बात करी जो ऑप्टिमस स्पेस क्राफ्ट है वो था ऑस्ट्रेलिया का, वो हमने लॉन्च करा था अपने इसरो ने एस एस एल वी के थ्रू। उसके लिए एक प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन जो अपनी है ना N S I L, commercial arm है इसरो की, उसकी हेल्प ली गई थी। ये आपका 2024 में बात करी गई थी। तो इस मिशन को नाम दिया गया था आपका स्पेस मैत्री, ठीक है। इसके थ्रू अपने मिशन ऑस्ट्रेलिया और इंडिया की टेक्नोलॉजी शेयर करी थी रिसर्च और इनोवेशन के मामले में, तो कॉपरेशन दो कंट्री के बीच में स्टैब्लिश करा था for the space technology. Launch port आपका रहेगा तमिलनाडु का कुलक्षेत्र पट्टिनम, ठीक है। इससे कहीं ना कहीं ना दोस्ती बढ़ेगी थी आपके इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के मामले में for the space collaboration. Then हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें पूछा गया कि हु वॉज द आपका last India prime minister to visit Australia. तो कौन है अभी जो आपके जैसे नरेंद्र मोदी की जुलाई में विजिट हुई थी आपके इस कंट्री में, आपके ऑस्ट्रेलिया में, तो उससे पहले भी कोई अपने इंडिया के पीएम है वो जा चुकी है, तो वो थी आपकी इंदिरा गांधी जी, ठीक है। आपके थोड़े से लोकेशन बता देता हूँ मैं आपको, ऑस्ट्रिया की लोकेशन पता होनी चाहिए, और भी यहाँ से एक्सपेक्टेड क्वेश्चन हो सकते हैं। आपको लोकेशन मैं बता देता हूँ, तो आपको पता होगा ये आपके यूरोपियन यूनियन का मेंबर है एक ऑस्ट्रिया। इसके नेबरिंग कंट्रीज़ कौन सी आपकी, स्विट्ज़रलैंड है, स्लोवेनिया है, हंगरी है, स्लोवाकिया है, चेक रिपब्लिक है, और ऊपर में आपकी जर्मनी देखी जाती है। नेबरिंग आपका जिसकी फिजिकल फीचर के मामले में बात करी जाए तो काफ़ी रिच इसकी यहाँ की वो है, आपकी ज्योग्राफी देख सकते हो, यहाँ पे काफ़ी रिवर्स है। आपका Danube river one of the important river है। नीचे देखोगे तो एड्रियाटिक सी है, जो उसका मेन पास में पर क्लोज में आपका एड्रियाटिक सी है यहाँ से सबसे पास में। ऊपर आपका चेक रिपब्लिक और यहाँ पे कुछ माउंटेन रेंजेस है। इसकी कैपिटल आपकी वियना पड़ती है, ठीक है। देन हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन था आपका मिलिट्री से रिलेटेड। इसमें बात करी थी जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज आपकी मैत्री अभी रिसेंटली कौन दो, दो कंट्रियों के बीच में परफॉर्म करी गई थी वो आपको बताना था, तो वो दो है आपके इंडिया और थाईलैंड।
ठीक है, आप देख सकते हो India Thailand joint military exercise Maitri begins, ये उसकी एक फ़ोटो है। मैत्री एक्सरसाइज के बारे में थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ। तो मैत्री एक्सरसाइज बीच में आपका इंडिया और थाईलैंड के बीच में परफॉर्म करी गई थी फॉर द डेवलपिंग आपका मिलिट्री स्किल्स ट्रेनिंग के मामले में, टेररिज्म को काउंटर करने के लिए, इंसर्जेंसी ऑपरेशन और आपका नेचुरल डिजास्टर को ओवर पावर करने के लिए एक दूसरे की हेल्प लेके। ठीक है, पर्पस आपका बताई थे, ये पर्पस था both countries to strengthen their military cooperation और एम क्या था, to develop ability to work together jungle environment, क्योंकि दोनों के पास है। एक्टिविटीज़ में आपका ये थे जो वेरियस एक्टिविटीज़ थी, वेपन प्रोफेंसिंग थी, ये सब इसकी एक्टिविटीज़ थी। नेम आपका जो मैत्री है वो रिलेट करता है आपको फ्रेंडशिप को डिनोट करता है वो। ठीक है, और भी सारी एक्सरसाइज है वो आपको पता होना चाहिए। उसके लिए है ना, मैंने पिछली आपकी जो टॉप हंड्रेड सीरीज़ थी उसमें भी आपका मिलिट्री एक्सरसाइज आई थी, उसमें मैंने बाकी जब कंट्रीज के साथ जो जो एक्सरसाइज परफॉर्म करी थी वो आप देख सकते हैं वहाँ जाके। देन हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन था, इसमें बात करी थी कि अभी इंडिया वॉरशिप ने डेवलप करी थी किसके रिमैप रैमैप एक्सरसाइज के अंदर, तो कौन थी वो बताना था, वो थी आपकी I N S Shivalik. उसके लिए डिप्लॉय करी थी आपके रिम्पैक एक्सरसाइज के लिए, इंडिया की वॉरशिप थी आपकी I N S Shivalik. ये आप देख सकते हैं। तो ये आपकी ये थी कि जिसने आपका आपका जो वो एक जीता भी था कंपटीशन में आपका, वो था आपका नेवल गनफायर सपोर्ट कंपटीशन था, इसमें आपका शिवालिक जीता था I N S navy की तरफ से। ये उसकी सम ग्लिम्पसेस है उस एक्सरसाइज के अंडर की, देख सकते हैं आप, फोटो है। देन हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन बात करता है आपका नेम ऑफ द मिशन बताना था किसका जो आपका फोर्थ प्राइवेट एस्ट्रोनॉट मिशन था नासा का, जो कि बात कर रहा था आपका इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन के भेजने की, तो उसका आपको नाम बताना था, उसका नाम था आपका एक्सियोम फोर। ये आप देख सकते हैं। थोड़ा सा मैं आपका एक्सियोम फोर के बारे में बता देता हूँ। तो ये आपका ना नासा और एक्सियोम स्पेस के बीच का कोलैबोरेशन था। ये आपका फोर्थ प्राइवेट एस्ट्रोनॉट मिशन था जिसमें कुछ एस्ट्रोनॉट का आपका इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन है वहाँ भेजने की बात थी, कहाँ, अगस्त ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में। तो ये आपका ना कहीं ना कहीं एक्सियोम मिशन पार्ट भी हो जाता है गगनयान का, ऐसे टेस्टिंग के लिए, क्योंकि ह्यूमन गगनयान का आपको एम पता होगा ह्यूमन भेजने हमें स्पेस में आपके। ठीक है, तो ये आपका फोर्टीन डे का ड्यूरेशन था इसका। इसमें इंडियन एस्ट्रोनॉट को ट्रेनिंग दी गई थी नासा की तरफ से, ताकि, और स्पेस एक्स इसका पार्टनर था आपका प्राइवेट एजेंसी के मामले में। तो आपका कहना का India US space cooperation goal था इसका। और एक्सियोम मिशन के मामले में देख सकते हो आपका जो गगनयान मिशन था उससे रिलेटेड कैसे होता है आपका जो, इसके लिए इसरो ने ना कुछ दो कैंडिडेट को आपका गगनयान एस्ट्रोनॉट थे उनको शॉर्टलिस्ट करा था ताकि जो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन है वो जाए नासा की तरफ से जो मिशन था। ये एडिशनल ट्रेनिंग दे रहे थे आपके उसके साथ साथ। तो आपके बात करी गई थी जो गगनयान मिशन है वो बोला गया था आपके अक्टूबर ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में लॉन्च करेंगे, पर अब तक तो नहीं हुआ है, तो दैट्स अ अलग इशू। देन इसका फोर्टीन डेज़ का वो सब बता रखा है स्पेस एक्स के साथ। देन हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन था, इसमें पूछा गया था कि आपके जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है उन्होंने आपके ना कुछ एक एक ग्रुप है, वो ग्रुप का नाम बताना था आपको, जो कि है ना प्लेटफॉर्म क्रिएट कर रहा था for the instant cross border retail payment के मामले में। किसके लिए, for the domestic central bank. तो वो है ना वो इन मेंबर आपके जो ग्रुप है उसके मेंबर कंट्री के साथ भी आपका आरबीआई कोलैब कर रहा था for the instant cross border retail payment के लिए। तो वो उस ग्रुप का नाम आपको बताना था, वो ग्रुप था आपका एशियन वाला ग्रुप था, association of South East Asian nation, वो था ये ग्रुप। ठीक है, थोड़ा सा आपको एशियन के बारे में पहले तो मैं आपको बता देता हूँ। तो एशियन के आपके नाइनटीन सिक्सटी सेवन में आपकी संस्थापना हुई थी, बैंकॉक इसका एरिया था जहाँ पे बैंकॉक डिक्लेरेशन के अंडर इसकी एस्टैब्लिशमेंट हुई थी। एम और पर्पस आपके वही है, economic growth, social progress, culture development और आपके रीजनल पीस और स्टेबिलिटी मेंटेन करना और एक्टिव कोलेबोरेशन करना अमंग द नेशन, ठीक है। ये सब था। मेंबर आपको पता होना चाहिए, इसके मेंबर आपके ये हैं, टेन मेंबर कंट्रीज है इसकी। ब्रूनी है, Cambodia, Indonesia, Myanmar, Malaysia, Laos, Philippines, Vietnam, Thailand और सिंगापुर। ये पता होना चाहिए कि इंडिया एशियन का मेंबर नहीं है, ठीक है। फिर भी हम कोशिश करते हैं कॉपरेशन मेंटेन करें जो भी आपके एशिया साउथ एशियन कंट्री, क्योंकि अपना क्लोज नेबर हो जाता है, ठीक है। देन हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन बात कर रहा था, इसमें पूछा गया था कि अभी किसे अपॉइंट करा गया है आपका आरबीआई का executive director for the immediate effective, तो वो थे आपके अर्नब कुमार चौधरी जी, ये उनकी फ़ोटो है। थोड़ा सा आपको आरबीआई के बारे में पता होना चाहिए कि आरबीआई बेसिकली आपका 1935 में इसका एस्टैब्लिशमेंट हुई थी before the independence of India. आपका हेडक्वार्टर कहाँ है इसका? हेडक्वार्टर आपका मुंबई में पड़ता है। इसके मेजर फंक्शन क्या है? तो मेजर फंक्शन आपकी मॉनेटरी अथॉरिटी है, फॉरेन एक्सचेंज को मेंटेन करना है, उसके बाद डेवलपमेंट रोल है, आपका करेंसी इशू करने का काम आरबीआई का है। देन आपका रेगुलेटरी सुपरवाइजर, आपका फाइनेंशियल सिस्टम। उसके बाद ये पता होगा आपका बैंकर्स बैंक बोला जाता है, तो जहाँ पे बैंकर्स को प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है अगर लोन लेने की ज़रूरत है तो वो आपके आरबीआई से लेते हैं। और आपका C R R, S L R वो सब आपका कहीं ना कहीं जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी है उसके जो चेयरमैन आपके आरबीआई के भी पार्ट है, ठीक है। तो वहाँ से होता है आपका रेगुलेट करता है आपका पेमेंट एंड सेटलमेंट सिस्टम को, और इसके और भी फंक्शन है। देन हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन था, इसमें पूछा गया था कि अभी पीएम मोदी जी ने रिलीज़ करी थी आपकी तीन बुक थी, किसके लाइफ जर्नी के ऊपर थी, वो थी आपकी vice president of India Venkaiah Naidu ji थे। तो उनके रिगार्डिंग तीन बुकें थी, तो वो उनका आपको नाम बताना था कि कौन से इनमें से नहीं है चारों में से, तो वो आप अगर आपको पता है तो ये तीनों तो हैं, ये चौथी नहीं है, ठीक है, ये नहीं है जो कि इन तीन जो वेंकैया नायडू की लिखी हुई बुक्स हैं, तो वो तीन कौन से, ये वो तीन ये हैं, ठीक है। इनका फर्स्ट का नाम था आपका वेंकैया नायडू इन लाइफ, क्योंकि जो बुक्स वाला टॉपिक होता है ना वो एग्जाम में काफ़ी आता है कि आपके एसएससी और आपके वनडे एग्जाम में काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। देन आपका वेंकैया नायडू जी थे, ये इनकी बायोग्राफी थी, और आपके celebrating Bharat the mission of message इनका नाम था, thirteen vice president of India. Then आपकी लास्ट थी महानेता और फोटो क्रॉनिकल इन तेलुगु। ये तीन थी जो आपके मोदी जी ने इसका इनॉग्रेशन करा था आपका सेवेंटी फाइव बर्थडे पे, किसके, वेंकैया नायडू जी के लिए, ठीक है। देन हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन था, इसमें पूछा गया था अभी आपके सीएम किसको बनाया गया है झारखंड का, वो आपको पता होना चाहिए, वैसे तो आप जानते होंगे फोटो देख के, ये थे आपके हेमंत सोरेन जी। नेक्स्ट क्वेश्चन था, इसमें पूछा गया था कि अभी वन ट्रिलियन डॉलर इकॉनमी सेटअप करने की बात करी थी, तो वो कौन सा स्टेट था जिन्होंने आपका nodal investment region of manufacturing area bill लाया था, जिसको आपका निर्माण बिल भी बोल सकते हो ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में, तो वो कौन सा स्टेट था, वो था आपका उत्तर प्रदेश, ठीक है। थोड़ा सा इस बिल के बारे में मैं आपको बता देता हूँ क्योंकि और भी क्वेश्चन आ सकते हैं, तो बेसिक आपको आउटलाइन का पता होना चाहिए कि ये बिल किस बारे में बात कर रहा है। तो ये बिल आपका बेसिकली बात कर रहा है किसके लिए, एस्टैब्लिशमेंट किसके लिए, nodal investment region for manufacturing construction area. तो मैन्युफैक्चरिंग एरिया सेटअप करने के लिए बात करी गई थी उत्तर प्रदेश में, तो दैट वाज आपका निर्माण ट्वेंटी ट्वेंटी फोर। किसने लेड करा था, वो था आपके सीएम थे योगी आदित्यनाथ जी। क्या था मेन आपका गोल, स्टेट इकोनॉमी बढ़ाना, आपका ट्रिलियन डॉलर गोल, ठीक है। ऑब्जेक्टिव आपका हो जाता है कि establish special investment region in Uttar Pradesh, और आपका फोर ज्योग्राफिकल जोन इसके लिए अलोकेट करे गए थे, क्लस्टर जोन। पर्पस आपका वही था रीजनल ऑफिस सेटअप करना फॉर द बिजनेस ऑपरेशंस।
देन हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन था, इसमें पूछा गया था कि अभी आपका इंडिया का first agri export facility develop करी गई है, वो आपको पोर्ट का नाम बताना था for the country's agriculture export and import capabilities. तो उस पोर्ट का नाम आपको बताना था, वो था आपका जवाहरलाल नेहरू पोर्ट। इसके साथ साथ आपको पता होना चाहिए कि इंडिया के मेजर पोर्ट्स कौन से और इंडिया के थर्टीन आपके लार्जर पोर्ट्स बताए गए हैं इसमें इंडिया के। तो मेजर पोर्ट्स आप देख सकते हो ये हैं आपका मुंद्रा है, कांडला है, जामनगर है, देन आपका मुंबई का, गोवा का, मैंगलोर है, कोचिन है, टूटिकोरिन है। ये आपके पता होना चाहिए। आपको जो ये येलो वाले ना, ये आपके आर्टिफिशियल वाले, बाकी आपके नेचुरल है। विशाखापट्टनम है, पारादीप, कोलकाता एंड हल्दिया, ये आपके थर्टीन मेजर पोर्ट्स है, आप देख सकते हो। लार्जेस्ट पोर्ट्स है, चेन्नई है इसमें, कोलकाता, एनोर, जवाहरलाल नेहरू पोर्ट, ये आपका जहाँ पे अभी इस्टेब्लिश करा गया। तो यहाँ पे कांडला पोर्ट है, कोची, पोर्ट ब्लेयर, मैंगलोर पोर्ट है, मरमगांव, मुंबई, पारादीप और विशाखापट्टनम, मुंद्रा, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। देन हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन था, इसमें पूछा गया था कि अभी फर्स्ट फीमेल कौन रही है जिन्होंने आपका मैक्स चैलेंज इंटरनेशनल ट्रॉफी जीती है। तो आपको देख के अचंभा होगा इस क्वेश्चन में, तो इसका नाम बताना था। तो नाम है आपकी गो कार्ट रेसिंग थी ये, उनमें जीतने वाली थी आपकी अतिका मीरजी। क्यों अचंभा होगा, देखो ये है वो, कितनी छोटी सी उम्र में इन्होंने ये मेडल आपका खिताब जीता था। तो ये आपकी फर्स्ट फीमेल फीमेल है, फर्स्ट एवर फीमेल है टू विन आपका गो आपका कार्टिंग टाइटल एट लीमांस। तो कहीं ना कहीं आपके जो बड़े एफ वन स्टार हैं ना, नाम सुना होगा मैक्स वेस्टपन और आपका लैंडो नॉरिस और रसल के साथ कहीं ना कहीं इन्होंने पोडियम ज्वाइन करा था। देन हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन था गवर्नेंस से रिलेटेड था। इसमें पूछा गया था कि अभी कौन सी ऐसी आ, आपकी जो बोल सकते हो ना एजेंसी है, उन्होंने आपका लॉन्च करा था आपका संपूर्ण अभियान, जो सिग्निफिकेंट पार्टिसिपेशन की बात कर रहा था citizen all across the country, तो वो आपका नाम बताना था, वो था आपका नीति आयोग। नीति आयोग के बारे में अभी मैं आपको बताऊंगा, पहले से मैं आपको मिशन के बारे में बता देता हूँ, जो संपूर्ण संपूर्णता अभियान है उसके बारे में थोड़ा बता देता हूँ। तो ये आपका थ्री मंथ का कैंपेन था, इनिशिएट करा था आपका नीति आयोग ने। ऑब्जेक्टिव क्या था, तो ऑब्जेक्ट था to achieve saturation of key six key indicator किस मामले में, आपका एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट और आपका एस्पिरेशनल ब्लॉक्स के मामले में। प्रोग्राम इन्वॉल्व किस बारे में कर रहा था, आपका एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम था, इसके अंदर टारगेट था एक सौ बारह एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट क्रिएट करना और एपीपी आपका aspirational block programme with target आपका पाँच सौ एस्पिरेशनल ब्लॉक बनाने का टारगेट था। ये सब एम था। एम इसके बात करें तो एम आपका क्या कहता है इसमें एसेंशियल गवर्नमेंट सर्विस देना आपका पाँच सौ ब्लॉक में all across the country. Five theme थी इसकी, थीम इसकी पाँच थी, हेल्थ न्यूट्रिशन था, एजुकेशन था, एग्रीकल्चर था, बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर था और आपका सोशल डेवलपमेंट था। कंपोजिशन की बात करें, ये आपको पता होना चाहिए कि जो कंपोजिशन है नीति आयोग की, वो आपके चेयरपर्सन कौन है उनके, तो चेयरपर्सन अपने पीएम है मोदी जी, वो इसके चेयरपर्सन है। गवर्निंग काउंसिल में आपके सीएम होते हैं, लेफ्टिनेंट गवर्नर होते हैं यूटीज़ के, वो इसके काउंसिल मेंबर होते हैं। देन इसके रीजनल काउंसिल मेंबर जो होते हैं आपके, इसके फुल टाइम बेसिस होते हैं, कोई पार्ट टाइम नहीं। और पार्ट टाइम इसके होते हैं जो होते हैं आपके दो होते हैं जो कि रोटेशनल होते हैं, चेंज होते रहते हैं। स्पेशल इन्वाइटीज़ होते हैं इसमें कुछ आपके सीईओ आपके चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर होते हैं जो कि पीएम अपॉइंट करते हैं फॉर द फिक्स टेन्योर, ठीक है। आपका सेक्रेटरीट होता है, जैसे ज़रूरी होता है वो अलॉट कर दिया जाता है। देन हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन था थोड़ा स्पोर्ट्स से रिलेटेड, इसमें पूछा गया था कि इंडिया का फर्स्ट इंक्लूसिव स्पोर्ट्स मैनुअल अभी सेटअप करा है for the differently able kid, तो वो कहाँ पे करा गया, तो वो आपको नाम बताना था उस स्टेट का, तो वो स्टेट था आपका केरला, जो हमेशा हर चीज़ में एडवांस रहता है कहीं ना कहीं, तो दैट वाज आपका केरला था। आप देख सकते हो India's first inclusive sports manual for differently able kid setup करा गया था केरला में, ये था वो, ठीक है।
देन हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें पूछा गया है कि अभी किसे आपका पीएम बनाया गया है यूनाइटेड किंगडम का, रिसेंटली कौन इलेक्ट हुआ है, तो वो आपका नाम बताना था, वो थे आपके कीर स्टैमर जी थे। फोटो देख सकते हो, वो है ये, ये है कीर स्टैमर जी। तो आप थोड़ी सी आपको ज्योग्राफी पता होनी चाहिए यूके की, तो यूके आपको वैसे तो पता होगा यूके की कैपिटल क्या है, वो आपकी लंदन। आपकी नेबरिंग कंट्रीज़ कौन सी है, इसमें आपका आयरलैंड होता है, ऊपर में आपका आइसलैंड है, दूर आइलैंड ग्रुप है, यहाँ पे आपका स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़ होती है आपकी ये, ठीक है, आपको पता होगा स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़ कौन सी है। पास में आपका फ्रांस है, देन आपका नीदरलैंड है, बेल्जियम है, जर्मनी है। और आपको पता होगा कि फिजिकल फीचर के मामले में बात करें तो यहाँ पे आपका इंग्लिश चैनल आपका पास होता है किसके बीच में से, आपके यहाँ से, ठीक है, आपके यूनाइटेड किंगडम और आपके जो फ्रांस और बेल्जियम वाली कंट्रीज उनके बीच में आपका ये है। नॉर्थ सी आपका टॉप में पड़ता है और इधर में आपका अटलांटिक ओशन पड़ता है इसके क्लोज में सबसे, ठीक है। यहाँ पे आपका प्राइम मेरिडियन भी पास होता है आपका यूके से, पता ही होगा आपका ग्रीनविच जो है प्राइम मेरिडियन जीरो डिग्री। देन हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन कहीं ना कहीं पूछे जाते हैं आपके वनडे एग्जाम और एसएससी में। तो इसमें पूछा गया था अभी कौन से सिटी को आपका हाईएस्ट रैंकिंग दी गई है आपका कॉस्ट ऑफ लिविंग के मामले में। 2024 का एक था, किसने रिलीज़ करा था आपका Mercer cost of living city ranking में दिया गया, तो कौन सा स्टेट आपका सिटी है वो बताना था, तो वो सिटी है आपकी हांगकांग। तो एक्सपेक्टेड नहीं था किसी को, तो हांगकांग इसका है जिसमें आपका हाईएस्ट कॉस्ट ऑफ लिविंग है। 2024 का डाटा है आपका मर्सर कॉस्ट ऑफ लिविंग का। इसमें आपकी फर्स्ट पे आपकी हांगकांग रही है, देख लेते हैं आपका डाटा। सेकंड पे आपके सिंगापुर रही है, थर्ड पे आपके ज्यूरिख है स्विट्जरलैंड की, ये आपकी चाइना का है, ये सिंगापुर के। देन आपका काफ़ी तो जो सिटीज़ है वो आपकी स्विट्जरलैंड की मेजरली। देन आपकी यूएस की न्यूयॉर्क आती है सेवन्थ नंबर पे, देन आपकी लंदन है एट नंबर पे यूनाइटेड किंगडम की। थोड़ा सा और ये आपका देख सकते हो, इस पर आपका सेकंड नंबर पे जो मेजर सिटीज़ है वो आपके सिंगापुर है, आपकी ये है साउथ एशियन कंट्रीज़, ठीक है। बेसिकली इसमें जो लिस्ट में नाम है ना वो मोस्टली आपके साउथ एशियन कंट्रीज़ है, ठीक है। इंडिया तो नहीं है टॉप टेन में, टॉप ट्वेंटी में भी नहीं है। देन हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन था, थोड़ा ऐसे ही वेग सा क्वेश्चन है, मतलब पता ही होगा आपको। तो वर्ल्ड फर्स्ट सीएनजी बाइक कौन सी कंपनी आपका बजाज ने लॉन्च करी थी, उसका नाम बताना था, वो थी आपकी फ्रीडम वन ट्वेंटी फाइव। तो इसमें सीएनजी यहाँ पे इंस्टॉल हो रखी है। देन हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन था, इसमें पूछा गया था कि अभी Manoj Vajpayee the definite biography किसने आपकी ऑथर करी थी, वो आपको नाम बताना था, वो थे आपके पीयूष पांडे जी। ये है पीयूष पांडे जी, ये है वो बुक पीयूष पांडे मनोज वाजपेयी की द डेफिनेटिव बायोग्राफी उसका नाम है, ठीक है। देन हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है स्पोर्ट्स रिलेटेड, कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट है। तो इसमें पूछा गया था अभी इंडिया के चेस प्लेयर है जिन्होंने जीता आपका लियो मास्टर टाइटल 2024, तो वो आपको नाम बताना था, वो थे आपके विश्वनाथन आनंद जी। जानते हो क्या आप इनको? और आपके फेमस कौन चल रहे हैं आपके? प्रज्ञानंद, ये आपको पता होगा, यहाँ पे कंफ्यूज हो सकते हो, यहाँ पे विश्वनाथन आनंद जी है। देन हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन था, इसमें पूछा गया था कि अभी किन्हें आपका कीर्ति चक्र दिया गया है पोस्ट मसले, मतलब आफ्टर मरने के बाद मरणोपरांत है, तो प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू ने दिया था, मुर्मू ने दिया था फॉर द आपका saving the life of fellow army personnel during a fire incident. तो वो आपको नाम बताना था, वो आपको पता होगा, ये काफ़ी न्यूज़ में था एक टाइम पे। तो वो थे आपके कैप्टन अंशुमन जी सिंह जी, ये आपके कैप्टन अंशुमन सिंह जी, तो उनकी वाइफ को दिया गया था, ये वाइफ और मदर थी उनकी, द्रौपदी मुर्मू ने दिया था ये, ठीक है। कौन सा अवार्ड था आपका? कीर्ति चक्र दिया था for the saving of their fellow आर्मी पर्सनल की लाइफ, ठीक है। देन हमारा आज का ये लास्ट क्वेश्चन रहेगा, थर्टी क्वेश्चन है हमारा आज का, थर्टी हो गए, बाकी कवर करेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। इसमें पूछा गया था कि अभी जो प्रोजेक्ट था उसका प्रोजेक्ट का बताना था जो कि आपके ministry of culture government of India ने लॉन्च करा था। इसमें बात करी थी गई थी ललित कला अकेडमी के मामले में और आपका नेशनल ग्रे और मॉडर्न आर्ट टू सीक आपका bring forth public at the millionaire artistic, तो उसका आपका प्रोजेक्ट का नाम बताना था, तो प्रोजेक्ट का नाम बताना था वो था आपका प्रोजेक्ट परी। तो इसमें बात की थी आपका पब्लिक पार्ट ऑफ इंडिया, ये आपका है ना वर्ल्ड हेरिटेज मीटिंग हुई थी इसकी, इसमें आपका ना लगभग लगभग आपका डेढ़ सौ विजुअल आर्टिस्ट आए थे from all over the country, ठीक है। आप देख सकते हो ये मतलब एक तरह से आर्ट गैलरी का काम करा था इन्होंने। प्रोजेक्ट परी के मामले में थोड़ा सा हम डिस्कस कर लेते हैं। तो प्रोजेक्ट परी आपका, आपका कौन सी मिनिस्ट्री थी, आपकी मिनिस्ट्री थी आपकी ministry of culture government of India थी। किसने एग्जीक्यूट करा था, वो था आपका Lalit Kala Akademi national gallery of modern art ने। ऑब्जेक्टिव इसका यही था टू स्टिमुलेट आपका डायलॉग रिफ्लेक्शन, कहीं ना कहीं आर्ट से रिलेटेड था, अराउंड द अराउंड उनके नेशन था आपका, ठीक है। प्रोजेक्ट परी में आपका वेरियस एरो ऑफ आर्ट आपका ट्रेडिशनल इंडियन फॉर्म रिलेटेड थे और आपका इसमें स्कल्पचरिंग आपके क्या क्या आपके इसमें थे इंक्लूड, तो आपका यहाँ पे थे इंडियन टॉयज थे, हॉस्पिटैलिटी थी, आपकी नॉलेज थी, नाड और साउंड थे, आपका हारमोनी ऑफ लाइफ थे, देन आपका कालपत्रु द डिवाइन ट्री और उसके साथ साथ आपका वुमेन आर्टिस्ट जो थे उसमें उनको काफ़ी काफ़ी मतलब अच्छा रिप्रेजेंटेशन का तरीका मिल गया था अपनी कला को दिखाने के लिए, ठीक है। तो ये नारी शक्ति को भी प्रमोट कर रहा था इसके साथ साथ। तो दैट्स ऑल फॉर टुडे। तो ये हमारे तीस हम क्वेश्चन हमने कवर कर लिए हैं। इसके बाद साथ हम पार्ट टू आएगा, उसमें हमारे थर्टी है और पार्ट थ्री आएगा थर्टी फाइव। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये सीरीज़ पसंद आ रही होगी। तो अगर पसंद आई है तो please like the video and share with your friends and subscribe our channel the selection classes. Thank you.